हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी आज के स्टूडियो में आपका स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज हम सीखने वाले हैं बहुत ही ब्यूटीफुल baju design. तो देखिए, यहाँ पे मैंने अपने माप के हिसाब से cutting कर ली है। यहाँ पे हम लंबाई लिए हैं दस इंच और देखिए चौड़ाई हम साढ़े आठ इंच लिए हैं क्योंकि इसे हम छत्तीस साइज में बना रहे हैं। और ऊपर की साइड से हम तीन इंच डाउन किए हैं cutting करते टाइम। तो आप अपने माप के हिसाब से बाजू की cutting कर लीजिए। अब देखिए, मेन कपड़े के सीधे साइड के ऊपर रखेंगे अस्तर वाले पार्ट को, इस तरह से स्टिच कर लेंगे। और स्टिच करने के बाद से देखिए अस्तर को बाहर के साइड करेंगे और एक सिलाई हम अस्तर के ऊपर लगाएंगे। तो इस डिज़ाइन को मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताने वाली हूँ ताकि आपको एक बार में ही समझ में आ जाए। तो देखिए ऊपर की साइड से सिलाई लगा करके हम अस्तर को मेन कपड़े से पहले ज्वाइंट कर लेंगे। उसके बाद से मैं आपको डिज़ाइन बनाना बता रही हूँ। पहले हम बाजू को रेडी करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से सिलाई लगा करके अब इसे हम कट कर लेंगे। तो जो भी कपड़ा यहाँ पे एक्स्ट्रा दिख रहा है उसे हम कट करके बराबर कर लिए हैं। अब इसे देखिए हम डबल में करेंगे और डबल में करने के बाद से देखिए फ्रेंड्स, एक इंच दो पॉइंट चौड़ी हम देखिए पट्टी ली है, जो कि पट्टी हमारी डबल में है और किनारे से सिलाई लगा करके मैं इसे प्रेस लगा ली हूँ। तो इस तरह से आप कर लीजिए। तो डबल में पट्टी को एक इंच दो पॉइंट लेना है और किनारे से दो इंच छोड़ छोड़ते हुए इस तरह से आपको फ्रिल बना लेना है। जो हम बाजू की मोहरी पे अटैच करते हैं फ्रिल, तो पहले फ्रिल को रेडी करेंगे। तो आप जब भी पट्टी का फ्रिल बनाएं तो जो फ्रिल की चौड़ाई होती है सेम रखें ताकि अच्छा लुक आए। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, पूरे पट्टी में फ्रिल बना लिए हैं और उसके बाद से देखिए आधा इंच हम अंदर के साइड कर लेंगे कपड़े को और उसके ऊपर अच्छे से जो बाजू का किनारा है उसको बैठाते हुए स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, बाहर की साइड जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसे कट करके बराबर कर लेंगे। और अब यहाँ पे हमारा बाजू रेडी हो चुका है। अब इसमें हम डिज़ाइन की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम पेस्टिंग पेपर में कॉटन का जो पीस होता है उसे अच्छे से फिक्स कर लिए हैं और इसे डबल करते हुए मार्क कर लेंगे कि हमें डिज़ाइन कितना पर कट करना है। तो जो बॉर्डर है उसको छोड़ते हुए देखिए बिल्कुल बॉर्डर के पास से हम मार्क कर ले रहे हैं और ऊपर से आपको बराबर करके लेना है। तो पेस्टिंग पेपर वाले साइड में हम मार्किंग कर लेंगे।
और देखिए फ्रेंड्स, नीचे के साइड से एक इंच एक पॉइंट लेंगे और ऊपर के साइड से भी एक इंच एक पॉइंट लेंगे और बिना cutting किए इस डिज़ाइन को हम अच्छे से बनाएँगे। देखिए इस तरह से आपको सीधा लाइन ड्रॉ कर देना है। एक इंच एक पॉइंट लेते हुए आप एक इंच भी रख सकते हैं। और देखिए सिंपली आपको स्क्वायर में इसे कर लेना है। उस साइड भी हम एक इंच मार्क करेंगे। देखिए आप देख सकते हैं। और ऊपर के साइड भी हम एक इंच एक पॉइंट मार्क कर लेंगे और इस तरह से इस लाइन को सीधा करेंगे। और आप देख सकते हैं सिंपली स्क्वायर में हम बॉक्स रेडी कर लिए हैं। अब सेंटर पे कट लगाएँगे और किनारे से इस पट्टी को फोल्ड कर लेंगे। यानी आपको जितना चौड़ा और जितना लंबा आपको डिज़ाइन बनाना है उतना को आपको स्क्वायर में इस तरह से मार्किंग कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, किनारे से हम पट्टी को अच्छे से फोल्ड कर लिए हैं। अब हम बाजू को लेंगे, सेंटर मार्किंग करेंगे, यानी बाजू के बिल्कुल बीचों बीच में लाइन ड्रॉ करेंगे ताकि जो पेस्टिंग पेपर वाला पार्ट है बिल्कुल सेंटर में ज्वाइंट हो और हमारा डिज़ाइन बिल्कुल बीचों बीच में बने। तो सबसे पहले देखिए सेंटर पॉइंट को मिलाते हुए बीच में एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे ताकि हमारा पेस्टिंग पेपर वाला पार्ट बीचों बीच में ज्वाइंट हो जाए। और अब हम देखिए स्क्वायर में जो मार्किंग किए हैं सेम उसी मार्किंग के ऊपर आपको सिलाई लगा लेना है। तो इससे क्या होता है फ्रेंड्स कि हमें दूसरी पट्टी नहीं कट करनी होती है, डिज़ाइन भी साथ ही में कट हो जाता है। तो इस तरीक़ा से आप बनाएँगे तो बहुत ही ईजिली आपको समझ में भी आएगा और दिक्कत भी नहीं होगी। अब अंदर की साइड का जो भी कपड़ा होगा उसे कट कर लेंगे और देखिए नीचे की साइड कोने पे आपको फिनिशिंग से कट लगा देना है और बाहर की साइड करते हुए इस पट्टी को नाखून से बैठाएँगे और अब इसे हम अंदर की साइड फोल्ड कर लेंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर प्रेस लगा करके अच्छे से फिक्स कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि बहुत ही इजीली स्क्वायर में देखिए अच्छे से कट बन चुका है बीच में। अब यहाँ पे साढ़े तीन इंच लंबाई और साढ़े तीन इंच चौड़ाई में स्क्वायर में एक पीस लेंगे और उसे देखिए फ्रेंड्स इस तरह से ट्रायंगल में फोल्ड करेंगे। ट्रायंगल में फोल्ड करते हुए पूरे पीस को हम यहाँ पे रेडी कर ले रहे हैं। तो यहाँ पे हम छः पीस लिए हैं दोनों साइड के डिज़ाइन के लिए। अगर आपके blouse में बॉर्डर नहीं है और आप डिज़ाइन को लंबा कट किए हैं तो पीस आप यहाँ पे बढ़ा के ले लीजिएगा। तो देखिए इस तरह से नीचे के साइड से इसे कट करके बराबर कर लेंगे और एक बार आप एक दूसरे के ऊपर रख करके चेक कर लें कि जो आपका डिज़ाइन वाला पार्ट है बराबर से आ रहा है कि नहीं। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स पूरे को हम कट करके फिनिशिंग कर दिए हैं और अब इसे हम सुई धागे की मदद से आपस में पहले ज्वाइंट कर लेंगे। ज्वाइंट करने के बाद से इसे हम blouse में अटैच करेंगे।
तो देखिए सुई धागे के मदद से देखिए इसको आपको अच्छे से टक कर लेना है। उसके बाद से आपको इसमें मोती अटैच करना है, पहले आपको बांध लेना है इसे। तो देखिए इस तरह से रेडी करने के बाद से अब इसमें हम बिल्कुल बीचों बीच में मोती ज्वाइंट करेंगे। तो मोती को भी फ्रेंड्स आपको अच्छे से बांध लेना है और इसी तरह से हम दूसरा पीस रेडी करेंगे, उल्टे साइड करेंगे और अच्छे से इसे बांधने के बाद से डोरे को कट कर लेंगे। और देखिए अब हम दूसरा पार्ट उठा रहे हैं और दूसरे को सेम आइडिया से ज्वाइंट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से आपको दो से तीन बार टक कर लेना है, उसके बाद से आपको इसमें मोती ज्वाइंट करना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स फिर से मोती लिए हैं हम और बिल्कुल बीचों बीच में इसे दो से तीन बार करके अच्छे से टक कर दे रहे हैं। और देखिए इसी तरह से आपको तीसरा पीस भी रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए दो पीस हमारा रेडी हो चुका है, तीसरा भी हम रेडी कर लिए हैं। और यहाँ पे देखिए एक पेपर लेंगे और पेपर के ऊपर आपको सेम स्क्वायर में मार्किंग कर लेनी है। देखिए इस तरह से बिल्कुल बराबर से। तो ऊपर की साइड से फ्रेंड्स आपको आधा इंच छोड़ देना है, जितना हम बाजू ज्वाइंट करेंगे मार्जिन हमारा लगेगा उतना आपको छोड़ देना है। और उसको छोड़ते हुए इस तरह से आपको मार्क कर लेना है ताकि जो पट्टी वाला डिज़ाइन है इसके अंदर हम ऐड करेंगे। तो इस तरह से देखिए बिल्कुल बीचों बीच से मिलाते हुए और एक दूसरे पे बराबर से रखते हुए इसे हम अच्छे से स्टिच कर लेंगे। तो पहले हम एक किनारे से स्टिच कर रहे हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप पेपर पे मार्किंग करके अगर आप डिज़ाइन को बना रहे हैं तो फिर आपका डिज़ाइन बहुत ही अच्छे से फिनिशिंग से बनता है और सेम जगह का भी आपको आइडिया मिल जाता है कि आपको कितना दूर में डिज़ाइन वाले पार्ट को कवर करना है। तो देखिए इस तरह से हम तीनों पीस को इस पे ज्वाइंट कर लिए हैं और जहाँ तक हमारा डिज़ाइन का मार्किंग है सेम वहाँ तक हमारा तीनों पीस आ रहा है। तो देखिए दूसरे साइड भी एक दूसरे पे अच्छे से बैठाते हुए स्टिच कर लेंगे दूसरा किनारा भी। तो देखिए अब हम blouse को लेंगे और ऊपर के साइड से देखिए आधा इंच छोड़ते हुए पहले मिला करके चेक कर लेंगे और उसके बाद से बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगा करके डिजाइन वाला पार्ट हम बाजू में ज्वाइंट कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए यहाँ पे आपको सुई को रोकना है और अच्छे से कपड़े को घुमा करके सीधा करना है, फिर सिलाई लगाना है।
तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन हमारा बन के रेडी हो चुका है। अब हम पेपर को अंदर की साइड से निकाल लेंगे और निकालने के बाद से देखिए बिल्कुल किनारे से एक और सिलाई लगाएँगे एक चाप की दूरी पे, ताकि हमारा अंदर का जो मार्जिन वाला कपड़ा है अच्छे से दब जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से सिलाई लगाने के बाद से अब हमारा बाजू बन के रेडी हो जाएगा और सेम आइडिया से हम दूसरा बाजू भी रेडी कर लिए हैं। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पे नए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर।